Hello friends, you are watching English with Zeenat. Today we learn since and for. आज आप सीखेंगे फ्रेंड्स Since and for का यूज़, कि Since and for का यूज़ कहाँ कहाँ यूज़ होता है। अगर इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों के पास पहुंच सके। Since यूज़ होता है से के लिए। Since का प्रयोग निश्चित समय के साथ होता है। जब भी कभी वाक्य में रहा, रही या रहा का प्रयोग भी हो तो Since का प्रयोग होगा। अब Since कहाँ कहाँ यूज़ होगा वो देखते हैं friend. Since used for point of time. Since use होता है फ्रेंड्स पॉइंट ऑफ टाइम, एक निश्चित समय के लिए। When the sentence is in continuous form. अब Since 2 AM या 2 PM, 2 o'clock, 3 o'clock, since 1998, 2005, 2009, 2012 या since Monday, Tuesday, Sunday, since morning, evening, afternoon या नाइट, या Since यस्टरडे कल से, डे बिफोर यस्टरडे परसों से, Since चाइल्डहुड बचपन से, Since बर्थ जन्म से। जब भी कभी फ्रेंड्स 2 AM या 2 PM या 2 o'clock आए या कोई भी सन या मंडे ट्यूसडे, तो वहाँ Since का यूज़ होगा। अब मैं एग्जाम्पल लेती हूँ जिसके से आपको समझ में आए। एग्जाम्पल अब देखते हैं। फर्स्ट सेंटेंस, मैं सुबह से पढ़ रहा हूँ। एक निश्चित समय है फ्रेंड्स, पॉइंट ऑफ टाइम है। मैं सुबह से पढ़ रहा हूँ, तो से Since एंड सुबह से मॉर्निंग, और आई हमारा सब्जेक्ट है फ्रेंड्स, और have been हमारी प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस की हेल्पिंग वर्ब है और उसमें ING शुरू है फ्रेंड्स वर्क के साथ। और Since मॉर्निंग सुबह से, मैं सुबह से पढ़ रहा हूँ। So I have been working since morning. सुबह से since morning, I have been working since morning. Next is वो सोमवार से कोशिश कर रहा है। और फ्रेंड्स सोमवार यूज़ हो रहा है तो Since का यूज़ होगा। मैंने स्टार्टिंग में बताया कि सोमवार या कोई सन या टाइम का हुआ आ रहा है तो पॉइंट ऑफ टाइम है। वो सोमवार से कोशिश कर रहा है, कोशिश ट्राई करना, और सोमवार से Since मंडे, वो सोमवार से कोशिश कर रहा है। So he has been trying since Monday. He has been trying since Monday. He has been trying since Monday. Next, वे 1998 से दिल्ली में रह रहा है। फ्रेंड्स एक पॉइंट ऑफ टाइम है कि 1998 से भी दिल्ली में रह रहा है, मतलब कि वह अब भी दिल्ली में रह रहा है, एक पॉइंट ऑफ टाइम है। और हेल्पिंग वर्ब क्या यूज़ हो रही है इसमें, हैज़ बीन, जो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस की है, एंड लिविंग रहना, कहाँ रहना है वो, दिल्ली में, इन दिल्ली।
And since 1998। वे 1998 से दिल्ली में रह रहा है। He has been living in Delhi since 1998। He has been living in Delhi since 1998। Next sentence, Sita दोपहर से हंस रही है। फ्रेंड्स अब मतलब कि अभी भी वे हंस रही है। सीता दोपहर से हंस रही है, दोपहर noon. Sita has been laughing since noon. दोपहर से Since नून। सीता दोपहर से हंस रही है। Sita has been laughing since noon. Next is, भाई 3 बजे से घर पर हैं। अब ये भी पॉइंट ऑफ टाइम है कि 3 बजे से घर पर हैं, तो दो प्रीपोजिशन या घर पर यूज हैं तो फ्रेंड्स एट होम का यूज़ होता है। और 3 बजे से 3 o'clock, भाई 3 बजे से घर पर हैं। Brother is at home since 3 o'clock. Brother is at home since 3 o'clock. मेरी सोमवार से तबीयत ठीक नहीं है। तबीयत ठीक नहीं है मतलब कि कीपिंग वेल। I have, अब निगेटिव सेंटेंस में है फ्रेंड्स ये, तो मेरी सोमवार से तबीयत ठीक नहीं है। I have not been keeping well since Monday. सोमवार से since Monday. I have not been keeping well since Monday. मैं 2015 में इंग्लिश सिखा रही हूँ। 2015 से इंग्लिश सिखा रही हूँ। So I have been teaching, teaching सिखाना, क्या सिखा रही हूँ? इंग्लिश। और कब से फ्रेंड? 2015 से, मतलब कि अब भी सिखा ही रही हूँ। सो मैं 2015 के से इंग्लिश सिखा रही हूँ। I have been teaching English since 2015। वो कल से यहाँ है। कल से यहाँ है। सो Since यस्टरडे, कल से यहाँ है तो यस्टरडे मतलब बीते हुए कल से अभी भी यहीं है। वो कल से यहाँ है। She has been here since yesterday. वो कल से यहाँ है। Since has been here since yesterday. Next sentence is, Neha 4 बजे से घूम रही है। घूमना वॉकिंग, और कितने बजे से? 4 बजे से, Since 4 o'clock। Neha 4 बजे से घूम रही है। Neha has been walking since 4 o'clock. Neha 4 बजे से घूम रही है। Neha has been walking since 4 o'clock. Neha has been walking since 4 o'clock. Next is, 10 मार्च से म्यूचुअल फंड में मैं पैसे इन्वेस्ट कर रहा हूँ। कब से फ्रेंड? मार्च से म्यूचुअल फंड में पैसे इन्वेस्ट कर रहा हूँ। इन्वेस्ट करना कोई इंग्लिश में भी इन्वेस्ट ही कहते हैं, एंड म्यूचुअल फंड Since March, मार्च से, तो he has been investing in mutual fund since March. वे मार्च से म्यूचुअल फंड में पैसे इन्वेस्ट कर रहा है। He has been investing in mutual fund since March. वे मार्च से म्यूचुअल फंड में पैसे इन्वेस्ट कर रहा है। He has been investing in mutual fund since March. For कहाँ कहाँ यूज़ होता है? फॉर से के लिए भी यूज़ होता है। फॉर से फॉर का प्रयोग अनिश्चित समय यानी समय की अवधि के साथ होता है। फॉर का यूज़ कहाँ होता है फ्रेंड? अनिश्चित समय यानी समय की अवधि के साथ होता है। जब भी कभी वाक्य में रहा है, रहा, रही, रहे का प्रयोग भी हो तो हाँ, फिर का प्रयोग अनिश्चित समय यानी अवधि के साथ होता है। जब भी कभी वाक्य में रहा है, रहा, रही या रहा, रहे का प्रयोग भी हो। और फॉर का यूज़ देखते हैं। For is used for duration of time. For का यूज़ एक ड्यूरेशन ऑफ टाइम मतलब अनिश्चित समय अवधि। When the sentence is in continuous form, किस में यूज़ होगा? कंटिन्यूस टेंस में, जिसमें मैंने स्टार्टिंग में बताया कि रहा, रही या रहे यूज़ का प्रयोग हो, तो फॉर का यूज़ क्या होगा फ्रेंड? ड्यूरेशन ऑफ टाइम मतलब मीन is that अनिश्चित अवधि या अनिश्चित समय। 2 सेकेंड या 2 मिनट्स, 2 our, 2 days या 2 वीक, 2 मंथ या 2 ईयर्स या 2 सेंचुरी। फॉर का यूज़ या 2 सेकेंड या 2 मिनट या 2 our, 2 days, 2 week या 2 मंथ या 2 ईयर्स या 2 सेंचुरी आए तो फ्रेंड्स वहाँ फॉर का यूज़ होगा। 2 घंटों से वह पढ़ रही है, 2 घंटे से वे काम कर रही है, 2 वीक से वे दिल्ली में है, इस तरीके से यूज़ होगा फ्रेंड्स फॉर का। या किसी चीज़ के बदले कुछ और, फॉर एग्जांपल ले, फॉर एक्सचेंज लेते हैं हम फ्रेंड्स, किसी चीज़ के बदले, mean is that for exchange. अगर मैं कहूँ कि मैंने 20 रुपये की किताब खरीदी, तो इसका मतलब क्या है फ्रेंड्स कि मैंने 20 रुपये के बदले में किताब ली। जब 20 रुपये की किताब के मतलब बदले में ली, फॉर एक्सचेंज। सोचो अगर किसी ने मुझे मेरे 2 मोबाइल के बदले में मुझे एक कंप्यूटर दे दिया, क्या फ्रेंड्स, क्या अगर किसी ने मुझे मेरे 2 मोबाइल के बदले में मुझे एक कंप्यूटर दे दिया, तो ये भी तो किसी चीज़ के बदले में कुछ और लेना, मतलब कि फॉर एक्सचेंज। और फॉर का किस किस चीज़ के लिए यूज़ होगा? For a long, mean is that काफ़ी देर से, फॉर अ लॉन्ग काफ़ी देर से, फॉर अ वाइल कुछ देर से। फॉर मैनी डेज, our या मंथ, ईयर के लिए भी फॉर का यूज़ होगा। मैंने कुछ एग्जाम्पल लिए। मैं 2 घंटे से पढ़ रहा हूँ। सो आई क्या हो गया फ्रेंड्स हमारा subject, and have been meaning that present perfect continuous के हेल्पिंग वर्ब है, एंड जब प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस के हेल्पिंग वर्ब है तो उसके साथ वर्ब के साथ ING भी जुड़ेगी, पढ़ना। एंड फॉर और हमारे फ्रेंड्स प्रीपोजिशन है, एंड 2 आवर्स 2 घंटे से, मैं 2 घंटे से पढ़ रहा हूँ। So I have been studying for 2 hours, I have been studying for 2 hours. Next example is वो कई दिनों से कोशिश कर रहा है। अब कई दिनों से, फॉर मैनी डेज, फॉर हमारी प्रीपोजिशन है, एंड सब्जेक्ट क्या है फ्रेंड्स हमारा ही, एंड हैज़ बीन हमारे प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस की हेल्पिंग वर्ब है, ट्राई कोशिश करना, एंड फॉर मैनी डेज कई दिनों से, एंड फॉर प्रीपोजिशन वो कई दिनों से कोशिश कर रहा है। He has been trying for many days, he has been trying for many days. अब for a while, for a while कुछ देर से, फॉर अ वाइल कुछ देर से। इसका एग्जाम्पल लेते हैं। मैंने ये तुम्हारे लिए किया, मैंने ये तुम्हारे लिए किया। सो ये क्या है हमारी पास्ट इंडेफिनिट की हेल्पिंग वर्ब है डिड, कि मैंने ये तुम्हारे लिए किया पास्ट में, तो आई हमारा सब्जेक्ट है, एंड did past indefinite की हेल्पिंग वर्ब है, एंड it ये, एंड फॉर हमारी प्रीपोजिशन है, एंड you हमारा ऑब्जेक्ट है। मैंने ये तुम्हारे लिए किया, so I did it for you, मैंने ये तुम्हारे लिए किया, I did it for you, I did it for you. Next example, वो मेरे पास पैसे के लिए आया, वो मेरे पास पैसे के लिए आया। सो आया ये भी पास्ट इंडेफिनिट है, और पास्ट इंडेफिनिट के सिंपल सेंटेंस में वर्ब की सेकेंड फॉर्म यूज़ होती है केम। केम मीन्स that आया, और ही हमारा सब्जेक्ट है, एंड टू मी मेरे पास, एंड फॉर हमारी प्रीपोजिशन है, एंड मनी पैसे। ऑब्जेक्ट, वो मेरे पास पैसे के लिए आया, he came to me for money, he came to me for money. Next example, मैंने 500 रुपये में मोबाइल दिया, मतलब कि एक्सचेंज। कितने रुपए में दिया? मैंने मोबाइल 500 रुपये में दिया, मैंने 500 रुपये में मोबाइल दिया। I gave a mobile for Rs 500। Give, give, give third second form है फ्रेंड्स। गिव मीन is that देना। मैंने 500 रुपये में मोबाइल दिया। I gave a mobile for Rs 500। Next example, उसने 5 रुपये में एक पेन खरीदा।
खरीदा, वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज होगी, खरीदना, बाय, बाउट, बाउट खरीदना। क्या खरीदा? एक पेन एंड 4 Preposition. कितने रुपए में खरीदा? 5। उसने 5 रुपए में एक पेन खरीदा। He bought a pen for Rs 5। He bought a pen for Rs 5। इसी के साथ फ्रेंड्स वीडियो का एंड करते हैं। फ्रेंड्स मेरी वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में लिख के ज़रूर बताना। If you like the video so don't forget like, share and subscribe my channel and hit the bell icon. And अपने फ्रेंड्सों के साथ शेयर करना मत भूलना ताकि उन्हें भी टाइम पर अपडेट मिलती रहे। और इससे रिलेटेड आपको कोई भी वीडियो चाहिए फ्रेंड्स तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं। Thanks for watching my video.